इस कार्यक्रम के पुण्यार्चक हैं दिगंबर जैन समाज, सामाजिक संसद इंदौर, कीर्ति स्तंभ, Digambar Jain social group federation Indore region, Shri Digambar Jain Panch Lashkari Goth trust, Modi ji की नसिया, बड़ा गणपति इंदौर।
प्राचीन श्री अग्रवाल दिगंबर जैन पंचायत रजिस्टर्ड धर्मपुरा दिल्ली। महामंत्री श्री विजेंद्र जैन, कोषाध्यक्ष श्री शेखर जैन, प्रधान श्री चक्रेश जैन, सचिव श्री नीरज जैन, मंदिर मैनेजर श्री पुनीत जैन।
जैन आगम के अनुसार क्या है उचित और क्या है अनुचित, क्यों होता है हमारे कर्मों का प्रतिकूल प्रभाव, हमारा गलत आचरण क्यों बनता है हमारी सुख शांति में बाधक। जीवन के गूढ़ प्रश्नों और धार्मिक जिज्ञासाओं के सरल समाधान के लिए देखिए परम पूज्य तीर्थ रक्षक शिरोमणि वात्सल्य मूर्ति राष्ट्र संत आचार्य श्री 108 Viharsh Sagar Ji Maharaj के जिनवाणी चैनल पर प्रतिदिन रात्रि आठ बज के बीस मिनट पर प्रसारित होने वाले मंगल प्रवचन एवं प्रत्येक शनिवार और रविवार को प्रसारित होने वाला विशेष कार्यक्रम आखिर ऐसा क्यों। यदि आपके भी मन में कोई प्रश्न प्रश्न है, किस, किसी भी प्रकार की जिज्ञासा है, तो आप भी कार्यक्रम के दौरान टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होने वाले हमारे नंबर nine eight one eight double six three seven six five पर हमें व्हाट्सएप करें या अपनी जिज्ञासा एवं प्रश्न को हमारे पास टाइप करके भेजें।
में कोई है
पूज्य आचार्य श्री जी द्वारा आपका मार्गदर्शन अवश्य किया जाएगा।
स्वभाव में यस्य स्वयं स्वभावाप्ति, उस स्वभाव की प्राप्ति करना है। और स्वभाव की प्राप्ति को कहीं से उठा के लगाना नहीं है, लगाना नहीं है। क्या करना है? आज का डॉक्टर किसी रोग होने पर बाहर से दवाइयां देता है। आज का डॉक्टर कोई रोग हो जाए, कोई शारीरिक परेशानी आ जाए तो वो बाहर से इलाज करता है, ये दवाई लो, ये जांच करो, ये ऑपरेशन। और पहले के जो डॉक्टर होते थे, पहले के, पहले के वो दवाइयों को हाथ नहीं लगाते थे। वो कहते थे पथ्य का सेवन करो। पंडित जी क्या बोलते थे? पथ्य का सेवन करो, है ना। हमारे आचार्यों ने कहा, हे साधु, इन वैद्यों के चक्कर में मत पड़ना, नहीं तो ये वैद्य लोग तुम्हें चूर चूरन चक्की खिला खिला के तुम्हें पेट को खराब कर देंगे। जो वैद्य जी आएगा वो चूरन देगा, कोई ना कोई दवाई देगा। तुम्हें क्या करना है, इन वैद्यों के चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो दवाइयों का बैग भरा रहेगा। क्या करना फिर? आपको शारीरिक कोई वेदना हो रही है, आप उपवास करो, ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। उपवास करो, नीरस करो, रसों का त्याग करो, है ना, करो, घी का त्याग कर दो, तेल का त्याग कर दो, दूध का त्याग कर दो, मीठे का त्याग कर दो, हरी का त्याग कर दो। क्या संबंधी परेशानी है तो पहले के वैद्य दवाई नहीं कहते थे, पथ का सेवन करो। अगर आपको सर्दी नाक बह रही है आपकी, तो वो कहता था घी, तेल, दूध जिसमें चिकनाई है सब छोड़ दो, इसने छोड़ दो, लूच चीजें खाओ, उससे क्या होगा, ठीक हो जाओगे। कहते हैं, कहते हैं हे माताओ ये बताओ, जब कभी बरसात होती है, बारिश हो रही जबरदस्त, तो आप तुरंत आपके दिमाग में क्या बात आती है, पकौड़ी बना लो, चीला बना लो, हैं। पकौड़ी काय की बनती है? मैदा की। किसकी बनती है? चीला काय का बनता है? बेसन का। क्यों बनता है? कि जो पानी से नमी आई, ठंडक आई, उसमें बेसन खाओगे तो गर्माहट आ जाएगी। ये पीछे उसकी लॉजिक है, है ना। बारिश हो रही है तो आपने चाय तो पियोगे कि लस्सी पियोगे? चाय पियोगे, कॉफी पियोगे, पकौड़ी खाओगे। ये लॉजिक है, ज्ञान है ये कि आपको सीजन देख के खाना पीना बनाते भी हो, खिलाते भी हो, खाते भी हो। ये ज्ञान है, विवेक है कि नहीं अपना? आप क्या इनने समयसार पढ़ा है क्या? हैं? ये वो माताएं हैं जो मुनि राज की बैयावती करती हैं। कैसे बैयावती? हाथ पांव दबा करके नहीं, ये बैयावती करती हैं आहार दे करके। ये देखती हैं कितनी गर्मी पड़ रही है, अरे बाप रे इतनी गर्मी पड़ रही है, महाराज को एक काम करो, है ना, छाछ दो, बहुत गर्मी पड़ रही है, छाछ दो, है ना, क्या दो, नींबू की शिकंजी दो। अब कड़कड़ाती ठंड पड़ रही हो और शिकंजी पिला दो महाराज को, हैं, कड़कड़ाती ठंड पड़ रही हो, दांत किटकिटा रहे हो और महाराज लस्सी, महाराज छाछ देते क्या? नहीं देते, मौसम देख के देते हैं। यही तो ज्ञान है, और क्या है। तो इसलिए आचार्य महाराज बोल रहे हैं कि ध्यान रखना। कल एक बात छोड़ी थी ना, गांधी जी ने किसको बनाया था अपना गुरु? श्रीमद रायचंद जी को। और श्रीमद रायचंद जी की विशेषता क्या थी? श्रीमद रायचंद जी की विशेषता थी कि वो सौ प्रश्नों को एक साथ सुन करके बारी बारी सबका उत्तर दे देते थे बिना पूछे। ऐसे गुरु थे। उन्होंने क्या, उन श्रीमद रायचंद जी ने क्या कहा? तीन पॉइंट कहे, हाथ जोड़ो। तीन पॉइंट कौन से कहे? पहला पॉइंट, कि मौत सर पे सवार है। क्या कहा उन्होंने? काल, मौत का नाम उन्होंने काल दिया है कि काल सर पे सवार है। किसके सर पर? हमारे भी, आपके भी। रास्ते में मृत्यु हो सकती है, रास्ते में गाड़ी में मृत्यु हो सकती है ना, घर के कमरे में मृत्यु हो सकती है, अस्पताल में मृत्यु हो सकती है, कहीं भी मृत्यु हो सकती है। तो जब मृत्यु अगर दिखना चालू हो जाएगी तुम आधे विवाद संवाद छोड़ दोगे। जिसको अपनी मृत्यु दिखती है ना, फिर वो फालतू चक्कर में नहीं पड़ता। वो कहता भैया किसी को कैंसर हो, डॉक्टर ने कह दिया हो कि भैया तुम कैंसर है, तुम आठ दिन में मर जाओगे, उसके पास जाना, काका मीटिंग हो रही है मंदिर में, अरे का मीटिंग यार, तो हम मरे जा रहे हैं, आठ दिन बाद मर जाएंगे, तो मीटिंग में तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। वो अपने आप विवाद में नहीं फंसेगा। आप उसे मालूम है कि अब तो वैसे ही मरने वाले हम। तो ऐसे ही आचार्यों ने कहा, श्रीमद रायचंद जी ने पॉइंट दिया पहला, हर व्यक्ति अपने सर पर काल सवार हो को देखता रहे और सोचता रहे कि यार मैं किसके लिए कर रहा हूं, किसके लिए पंथवाद, किसके लिए संतवाद, किसके लिए ग्रंथवाद, किसके लिए हैं? मौत हो जाएगी, मर जाऊंगा, कौन पूछेगा मेरे को? हैं? अपना इतना आदर्श छोड़ के जाओ समाज के बीच में कि घर के लोग तुम्हें याद करें या ना करें, पर समाज के लोग तुम्हारे लिए याद करें और मंदिर में बैठ के तुम्हारी क्या बनाएं, उठाव नहीं करें और उस पर तुम्हारी चर्चा करें। फलाना व्यक्ति को कोई मतलब नहीं था किसी चीज से। वो कब हो सकता है? जब आपको अपनी मौत रोज दिखना चाहिए। किसी की मिट्टी में जाओ, शमशान घाट जाओ, वो मर गया, पर तुम अपने आप को भी सोचो, ऐसे एक दिन हम भी लेटेंगे, एक दिन ऐसे हमारे ऊपर लकड़ियां लगाई जाएंगी, एक दिन हमें भी जला दिया जाएगा। इसलिए भैया पता नहीं कब आ जाए मौत, सारे झंझट छोड़ो, काल सर पे सवार है, पहला सूत्र। दूसरा क्या कहा उन्होंने? दूसरा सूत्र दिया उन्होंने, आंख उठाते जहर चढ़ता है। आंख उठाते ही जहर चढ़ता है। कौन सा जहर? आप रात्रि में देखिए, पूरे परिवार को अपना मानते हो, परिवार को अपना मानते हो, रिश्तेदारों को अपना मानते हो, मानते नहीं मानते हो, पर कब? जब आंख खुली होती है, है ना। जब नींद में रहते हो तब चिल्लाते हो पति कहाँ है, नींद में होते हो तो बच्चा दिखाई देता है, नींद में तुम्हें अपना नाती पोता दिखाई देता है, नींद में तुम्हें मंदिर दिखाई देता है, नींद में तुम्हें संत दिखाई देते हैं। नींद, गहरी नींद में होश रहता है क्या? अपनी चोटी का भी होश नहीं रहता है, खुल जाती चोटी, ऐसा था पूरे कुछ बाल सर के ऊपर, कुछ यहाँ कुछ यहाँ, तो देखे तो कोई डर जाए, है ना। अरे कितने बज गए घड़ी, अरे बाप रे मंदिर कटा, अब जहर चढ़ा कि नहीं चढ़ा, है ना। चलो किचन में जाना, बच्चों का टाइम हो जाएगा, स्कूल जाना है, जहर चढ़ा, ये जहर है।
कि उठते ही तुम्हें क्या हुआ? जहर चढ़ा के नहीं चढ़ा? आंख खुलते ही जहर चढ़ा, राग का, द्वेष का, मोह का जहर चढ़ा के नहीं चढ़ा? जब सो रहे थे सारे जहर शांत थे, पर जैसे उठे जहर चढ़ा के नहीं चढ़ा, है ना? कहीं बुराई करोगे, कहीं आलोचना करोगे, निंदा करोगे, ये करोगे, वो करोगे, जहर कब चढ़ता है? नींद खुलने पर। जैसे कहा गया, दूसरा पॉइंट क्या था? आंख खुलते ही जहर चढ़ता है। तीसरा क्या कहा उन्होंने? पैर बढ़ाते ही पाप पड़ता है। आंख से जहर चढ़ा तो एक मन क्या होगा? पैर बढ़ा लो। छप्पन को देख करके जहर चढ़ा, उदाहरण बता रहा हूं, छप्पन को देख करके जहर चढ़ा। जहर यानी आओ परिवार से पत्नी को भी ले गए, माँ को भी ले गए, बच्चों को भी ले गए, आओ छप्पन चले, छप्पन चले, आओ। जहर चढ़ा कि नहीं चढ़ा? अब वहां पे बच्चे कह रहे हैं हमें तो चाउमीन खाना है, कोई कह रहा है हमें तो बर्गर खाना है, कोई कह रहा है हमें तो ये ना पिस्ता खाना है, क्या क्या खाना है, खाना है। अब वो किस कैसे बना, सामने वाले ने कैसे बनाया, सामने वाले ने क्या क्या डाला उसमें, हमें इससे मतलब नहीं है ना। तो जहर चढ़ा कि नहीं चढ़ा? और खुद को भी चढ़ा तो पूरे परिवार को भी चढ़ा दिया। तो पहले तो जहर चढ़ाना आंखों से, आंख खोलते जहर चढ़ा, फिर तुम्हारे पैर बढ़ गए कि नहीं बढ़ गए? वहां पर बढ़े कि नहीं बढ़े पैर? पैर बढ़ गए, पाप लगा। और वो पाप एक दिन छप्पन में जाओगे, उसके लिए उसके एवज में वो कर्म कितने दिन तुम्हें छुटाना पड़ेगा, कितना टाइम लगेगा। इसलिए आचार्य बोल रहे हैं कि अपने आप को क्या करो, संकीर्ण करो। नमहु त्रियोग संहार की, सकोड़ो, कछुआ बनाओ, कछुआ अपना मुंह भी अंदर कर लो, पैर भी अंदर कर लो। कछुआ को देखा है ना, कछुआ के ऊपर कोई संकट आता है तो अपना जो बाहर गर्दन निकाल कर रहता है वो गर्दन को अंदर कर लेता है, दोनों पैरों को अंदर, चारों पैरों को अंदर। ऐसे ही आचार्य ने भगवान ने कहा, हे ज्ञानी जी, तू भी परमात्मा है, परमात्मा के गुण हैं, परमात्मा बनी शक्ति है, तू अपने आप को सिकोड़ो। इस संसार में जितने हाथ पांव निकालोगे, ये दुनिया उन हाथ पांव को काटने के लिए तैयार बैठी है। गर्दन निकालोगे तुम्हारा मन खराब करने को तैयार बैठी है। इसलिए अपने आप को जितना अपने परिणामों को नेगेटिव होने से बचाओ, संक्लेश होने से बचाओ ना इस दुनिया में, उसका नाम धर्म है। संक्लेशता से बचाना है। चाहे तुम मेरी बात सुन के संक्लेशता से बचो, चाहे पंडित जी की बात को सुनकर के संक्लेशता से बचो, चाहे आचार्य विद्यासागर महाराज की बात को सुनकर के संक्लेशता से बचो, चाहे विश्व समाज की बात सुनकर के संक्लेशता से बचो, किसी भी महाराज एन केन प्रकार ने महाराज कोई भी हो सकते हैं, पर उनकी बातों को सुनकर के बचना तुम्ही को है कि हमें अपने परिणामों की रक्षा कैसे करें, हम अपने भावों की रक्षा कैसे करें, हम अपनी भावना की रक्षा कैसे करें। यदि आप ये कर पाए, समझ जाना तुम्हारा चातुर्मास हो गया। श्रमण संस्कृति के तीन पॉइंट।
कौन कौन से? मुंह में अनेकांत, चर्या में अहिंसा, चर्या में अहिंसा और सोच में स्यादवाद। सोच में क्या होना चाहिए? स्यादवाद। तीन शब्द, सोच में स्यादवाद, मुंह में अनेकांत, और जो चर्या है हमारी दिन भर की, सुबह से शाम तक उठना बैठना खाना पीना, इसमें अहिंसा होना चाहिए। कि आप देख, ये देख के ध्यान रखें चर्या करते समय हमसे कोई हिंसा ना हो। और हिंसा का मतलब पैर रखना ही नहीं है जीभ पर, हमारे शब्दों से भी किसी को कष्ट ना पहुंचे, बहू के शब्दों से सास को कष्ट ना पहुंचे और सास के शब्दों से बहू को कष्ट ना पहुंचे, पति के शब्दों से पत्नी को कष्ट ना पहुंचे और पत्नी के शब्दों से पति को कष्ट ना पहुंचे। यदि आपने इतना कंट्रोल कर लिया, आप जल्दी समझ जाओ कि आप मोक्ष मार्ग की डगर पर दौड़ना चालू कर दोगे। बोलो महावीर भगवान की जय। मानभाव, दुनिया में सबसे अनमोल चीज कौन सी है? दुनिया में सबसे अनमोल, यूनिक, एंटिक वो कौन सी चीज है? तो अपन देखेंगे, आचार्य समंतभद्र स्वामी महाराज से पूछा गया कि भगवान, दुनिया में सबसे कीमती चीज कौन सी है? तो उन्होंने चौंतीसवें नंबर की गाथा में कहा कि ना सम्यक विषमम किंचित त्रैकाले त्रिजगत्यपि श्रेयो अश्रेयस मिथ्यात्व समम नान्यत्तनो भृताम। बोले कि दुनिया में सम्यक दर्शन जो है उससे के समान कल्याणकारी कोई दूसरी वस्तु नहीं है, क्योंकि दुनिया की जितनी भी चीजें हैं जो आपने अपने घर में कोठी पर इकट्ठी कर रखी हैं, उन वस्तुओं को कोई भी व्यक्ति मृत्यु होते ही उसे अपने साथ नहीं ले जा सकता। ले सकता है क्या? अभी कोरोना काल में एक से एक बॉम्बे के एक बोस सेठिया, उसकी जब उसको भी कोरोना हो गया तो जिन जो कितने के आसामी थे उन्हें जेबीसी मशीन से गड्ढे में डाला गया। हजार करोड़ का आसामी व्यक्ति, और उसे कहाँ डाला गया? ऐसे गड्ढे में डाला गया जेबीसी मशीन से उठा करके, और उनके पूरे परिवार के लोग दूर से रो रहे थे।
तो पैसा काम आया क्या? ना सोना काम आया कि जिस कि सज धज कर जिस दिन मौत की शहजादी आएगी, ना सोना काम आएगा ना चांदी आएगी। कोई चीज काम आती क्या? नहीं आती है। मृत्यु जब आती है तो सब कुछ ले जाती है और सब तुम्हें ले जाएगी और वो सब कुछ यहाँ छोड़ जाएगी। क्योंकि ये ध्यान रखना, बहुत सुंदर बात कही गई। अपन देखते हैं कि क्या कमाया जीवन में, कि क्या कमाया जीवन में, क्या हीरे क्या मोती, कि क्या कमाया जीवन में, क्या हीरे क्या मोती, मरने वाले के कफन में देख लेना कभी कोई जेब नहीं होती। अब अचानक कि कैसे आए थे, जब पैदा हुए थे कैसे आए थे? मुट्ठी बांध के आए थे। हाँ, हर बच्चा मुट्ठी बांध के आता है। और जब व्यक्ति जाता है दुनिया से, झांझरी जी, तो कैसे जाता है? दोनों हाथ पसार के जाता है। खाला जी कैसे जाता है? हाथ पसार के जाता है। क्या लाए थे, क्या लेके जाओगे? यहाँ का यहीं पर यहीं छोड़ के जाओगे, फिर हम करें क्या इस दुनिया में आकर के? तो बोले दुनिया में आकर के अपनी पोजीशन बनाओ। क्या बनाओ? ना, एटीट्यूड ज्यादा नहीं होना चाहिए, एटीट्यूड तो होना चाहिए। तीर्थंकर भगवान के अंदर भी एटीट्यूड था, ऐसा नहीं है। एटीट्यूड इन स्टाइल, एटीट्यूड तो होना चाहिए, पर इतना ना हो कि वो एटीट्यूड ही हमारे पतन का कारण बन जाए। एटीट्यूड के लिए कभी मना नहीं करता हूं मैं, एटीट्यूड होना चाहिए, पर इतना ना हो कि वो हमारे ही पतन का कारण बन जाए। आज अपन देखेंगे आगम में एक कहानी आती है, और कहानी नहीं है वो सच कहानी, सत्य घटना है, एक आचार्य महाराज की है। क्योंकि कहा जाता है कि असाता वेदनी कर्म का उदय किसी के भी आ सकता है। पार्श्वनाथ भगवान जिन्हें तीर्थंकर बनना है उसी भाव से बनना है, और उन तीर्थंकर भगवान के ऊपर भी कोई व्यक्ति ऐसा था जिसने उपसर्ग किया, जिसको हम कमठ के नाम से जानते हैं। तो तीर्थंकर भगवान को भी नहीं बच पाए।
वहीं अपन देखें तो एक मुनिराज थे और उन मुनिराज को असाता वेदनी कर्म के उदय के कारण से उन्हें कुष्ठ रोग हो गया, सारे शरीर में हो गया। कहने को मुनिराज थे पर सारे शरीर में कुष्ठ रोग हो गया और वो उसी कुष्ठ रोग की हालत में ही विहार करते हुए एक नगर में पहुंचे। और जब नगर में पहुंचे तो पहले के समय में जिसे आज हम नसिया कहते हैं, नसिया नगर के बाहर ही हुआ करती थी, तो ऐसे ही उसे उद्यान बोलते थे, उद्यान। और हर नगर के बाहर एक उद्यान हुआ करता था और कोई भी संत महात्मा विहार करते हुए यदि नगर की ओर आ रहे हैं तो जैसे ट्रेन आउटर पर खड़ी हो जाती है, ऐसे ही साधु संत उद्यान में आकर रुक जाते थे। समाज को जब पता चलता था कि अरे उद्यान में कोई संघ आया है, कोई संत आया है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे दिगंबर जैन समाज सामाजिक संसद इंदौर कीर्ति स्तंभ, Digambar Jain social group federation Indore region, Shri Digambar Jain Panch Lashkari Goth trust, Modi ji की नसिया, बड़ा गणपति इंदौर।
प्राचीन श्री अग्रवाल दिगंबर जैन पंचायत रजिस्टर्ड धर्मपुरा, दिल्ली। महामंत्री श्री विजेंद्र जैन, कोषाध्यक्ष श्री शेखर जैन, प्रधान श्री चक्रेश जैन, सचिव श्री नीरज जैन, मंदिर मैनेजर श्री पुनीत जैन।
जैन आगम के अनुसार क्या है उचित और क्या है अनुचित? क्यों होता है हमारे कर्मों का प्रतिकूल प्रभाव? हमारा गलत आचरण क्यों बनता है हमारी सुख शांति में बाधक? जीवन के गूढ़ प्रश्नों और धार्मिक जिज्ञासाओं के सरल समाधान के लिए देखिए परम पूज्य तीर्थ रक्षक शिरोमणि वात्सल्य मूर्ति राष्ट्र संत आचार्य श्री 108 Viharsh Sagar Ji Maharaj के जिनवाणी चैनल पर प्रतिदिन रात्रि आठ बज के बीस मिनट पर प्रसारित होने वाले Mangal Pravachan एवं प्रत्येक शनिवार और रविवार को प्रसारित होने वाला विशेष कार्यक्रम आखिर ऐसा क्यों। यदि आपके भी मन में कोई प्रश्न है, किसी भी प्रकार की जिज्ञासा है, तो आप भी कार्यक्रम के दौरान टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होने वाले हमारे नंबर nine eight one eight double six three seven six five पर हमें व्हाट्सएप करें या अपनी जिज्ञासा एवं प्रश्न को हमारे पास टाइप करके भेजें। पूज्य आचार्य श्री जी द्वारा आपका मार्गदर्शन अवश्य किया जाएगा।